नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है Shivay Astrologer में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं वृषभ लगन के जो जातक है उनके लिए केतु देवता का गोचर जो है वो किस तरह से परिणाम देगा। आप सभी को ज्ञात है 23 सितंबर 2020 को राहु और केतु राशि परिवर्तन कर रहे हैं। राहु देवता जो है वो वृषभ राशि में गोचर कर रहे हैं, केतु देवता वृश्चिक राशि में गोचर कर रहे हैं। इससे संबंधित हमने सभी तरह के वीडियो बनाए हैं, जैसे राहु केतु के गोचर को कैसे सीखा जाए, साथ में राहु केतु के गोचर के द्वारा जो होने वाले नुकसान है उनको कैसे देखा जाए और उनमें कौन से उपाय किए जाए, वो भी हमने इनके लिए भी विशेष वीडियो बनाए हैं। साथ में राहु का विभिन्न लग्नों पे वीडियो बनाए हैं और केतु देवता का हमने मेष लगन का वीडियो बनाया और ये आज वृषभ लगन के संबंधित वीडियो है। तो जिन लोगों की जन्म कुंडली में लग्न में दो नंबर लिखा है, वृषभ राशि है, उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत लाभदायक रहेगा। सबसे पहले महत्वपूर्ण जो बात है वो है, जब भी राहु केतु गोचर करते हैं, कोई भी ग्रह बड़ा ग्रह गोचर करता है, राहु केतु गुरु शनि, तो बहुत सारे वीडियोस बनते हैं जिनमें लिखा रहता है इन तीन राशियों का भाग्य उदय हो जाएगा, अब इन चार राशियों के ऊपर जो है वो कुबेर धन वर्षा करेंगे, चार राशियों पे लक्ष्मी धन वर्षा करेगी, तीन राशि वालों का तो भाग्य फूट जाएगा। ये जो चीजें हैं ये सब बकवास होती है, क्योंकि राहु और केतु या कोई भी ग्रह जो गोचर कर रहा है वो अपनी डिग्रियों से गोचर कर रहा है। ये नहीं है कि जैसे राहु यहाँ पे आया है या केतु आया है, केतु जो है वो उनतीस डिग्री चौवन मिनट लिखा हुआ है, तो इसका तात्पर्य ये क्या है कि ग्रह जो है वो डिग्रियों से गोचर कर रहा है, अपनी इच्छा से नहीं आया कि भाई इसकी इच्छा हो गई केतु की वृश्चिक राशि में आ जाए, कल इसकी इच्छा हो जाएगी तुला में आ जाएगा, ऐसा नहीं है। ग्रह डिग्रियों से चल रहा है। तो जब ग्रह डिग्रियों से चल रहा है तो हम अपनी जन्म कुंडली, अपने जन्म कुंडली के जो ग्रह हैं उनके ऊपर भी तो डिग्रियां लिखी है, उनके ऊपर जो डिग्रियां लिखी है उन्हीं से हमें परिणाम मिलना है। अब हम ये कह देते हैं कि वृषभ राशि वालों का तो जो है वो भाग्य उदय हो जाएगा, नया व्यापार चल जाएगा। अरे भाई कैसे चल जाएगा? उनके जो योग होंगे, कुंडली जो है उनके पास जो कुंडली है उनसे उनको परिणाम मिलना है। क्योंकि तर्क संगत बात क्या है कि हमारे पास जो कुंडली है उनके द्वारा हमें परिणाम मिलता है, उनमें जो चल रही महादशा से परिणाम मिलता है। अब हमारी अगर शुभ महादशा चल रही है, केतु हमारी जन्म कुंडली में कितना भी अशुभ क्यों ना गोचर कर जाए, उस समय हमें अशुभ परिणाम नहीं मिलेंगे। हाँ, हमारी उस महादशा के अंदर कोई ऐसा परतंत्रा या ऐसा कोई सूक्ष्म दशा जो आएगी जो एक अशुभ होगी, उस समय अगर केतु और राहु से गोचर करेगा, कोऑर्डिनेट करेगा डिग्रियों से, तब जाके हमें वो अशुभ परिणाम मिलेंगे। ऐसा ही नहीं है कि हवाबाजी में बस बकवासबाजी कर दी कि तीन राशि वालों का भाग्य उदय हो जाएगा, पांच राशि वालों के ऊपर धन वर्षा हो जाएगी। ये सब ज्योतिष का हिस्सा नहीं है, ये सिर्फ मूर्ख बनाने का धंधा है और कुछ नहीं है। तो आप सबसे महत्वपूर्ण क्या समझे कि आपकी अपनी जन्म कुंडली को सबसे पहले हाथ में ले।
आपकी जो जन्म कुंडली है उसके अंदर आप ये देख रहे हैं कि हमें कौन सी दशा जो है वो चल रही है, यानी कि हमें कोई शुभ ग्रह की दशा चल रही है, अशुभ ग्रह की दशा चल रही है। अगर आपको शुभ ग्रह की दशा और उसकी अंतर्दशा चले, जैसे इस जन्म कुंडली में शुक्र के अंदर शुक्र चल रहा है, मैं आपको ये फलादेश करने का थोड़ा सा तरीका बता रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें भ्रमित बहुत होते हैं, इसलिए तो हमें शुक्र की दशा चल रही है। शुक्र जन्म कुंडली के अंदर देखा जाए तो लग्न से तीसरे घर में पराक्रम भाव में बैठा है। हाँ, चंद्रमा की राशि है, शत्रु राशि है, परंतु इतनी भी बुरी राशि नहीं है। तो यहाँ पे हमने देखा कि भाई यहाँ पे शुक्र मजबूत है। जैसे उदाहरण के तौर पे मैंने ये कुंडली ली है तो शुक्र मजबूत है, शुक्र के अंदर शुक्र चल रहा है, तो हमने ये आंकलन ले लिया कि भाई हमारे को जो दशा चल रही है उसके अंदर जो परिणाम है वो तो अच्छी दशा चल रही है, तो परिणाम अच्छे होने चाहिए। अब राहु या केतु, या केतु जब हम हमारा जो है इस विषय, इस वीडियो का जो विषय है वो केतु है, तो केतु यहाँ पे सप्तम घर में गोचर कर गया। अब सप्तम घर जो है हमारा मार्केश होता है। केतु क्या है? केतु एक अपंग ग्रह है। केतु वैराग्यता को दिखाता है। केतु अजीब अजीब चीजों को दिखाता है। अजीब चीजों का मतलब ये होता है कि बीमारी होगी तो अजीब होगी, जैसे किसी को कोढ़ की बीमारी हो गई, खुजली, एलर्जी हो गई, एलर्जी है अजीब सी बीमारी है, कभी भी किसी भी चीज से हो जाती है। दूसरा जैसे गुप्त रोग है, वो भी एक अजीब बीमारी है। अब जिसको जितना बताएंगे उतनी ज्यादा आदमी को पीड़ा होती है। केतु जो है वो जित, अगर आदमी जितना रोता है उसको उतना ही ज्यादा रुलाता है। जैसे किसी को गुप्त रोग हो गया, अब वो ना तो बता सकता है और ना ही दिखा सकता है। अब वो किसी को बताए तो उसमें बेइज्जती हो वो अलग पीड़ा, और शारीरिक पीड़ा हो वो अलग से, इस तरह की पीड़ाएं होती है। केतु अगर नुकसान दे देता है तो वो नुकसान भी उसको बताया नहीं जाता है, नुकसान बताए तो लोग उसकी हंसी उड़ाए। तो इस तरह से क्या होता है कि केतु एक अपंग ग्रह है और ये जितनी तरह की चीजें देता है वो सारी अजीब होगी। जैसे कोई व्यक्ति मोक्ष की तरफ चल जाता है, यानी कि वैराग्यता की तरफ चला जाता है, तो लोग क्या करेंगे, पहले पहले उसकी बातें करेंगे, काम करने की इच्छा नहीं है, निठल्ला है, इसलिए वो संतों के पीछे हो गया, वैराग्यता की तरफ चला गया, या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी, घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की इच्छा नहीं हो रही है, हैं, पढ़ाई की इच्छा नहीं हो रही है, कामकाज की इच्छा नहीं हो रही है, तो उसमें क्या होता है, जातक की पहली बार बेइज्जती हो जाती है। तो यानी कि उसको जो चीजें मिलती है वो अजीब तरह की है, लेकिन उसमें लाभ जरूर होता है। लेकिन केतु जो है वो बहुत सारी अच्छी चीजें भी देता है, यानी कि ये छान के, यानी कि एक तरह से ये एक तरह से छलनी है, छलनी के बाद चीजें मिलती है, तो बहुत लाभ देता है। अब सप्तम घर में गोचर करेगा तो क्या परिणाम रहेगा? तो आपने पहले क्या देखा है कि शुभ दशा चल रही है और आपको यहाँ पे शुभ भाव में या अशुभ भाव में गोचर किया, तो अशुभ भाव में अगर गोचर कर रहा है तो आपको वो परिणाम मिलेंगे बहुत ही कम, और मिलेंगे कम मिलेंगे। जैसे कोई छोटा प्रत्यंतर आ गया, जैसे यहाँ पे देखेंगे तो नवे घर, आठवें घर के अंदर गुरु और चंद्रमा का गज केसरी योग है, तो ये गज केसरी योग तो अच्छा है, परंतु आठवें घर में तो शुभ नहीं है। तो हमने देखा कि भाई चंद्रमा की जो दशा है वो इस समय आ रही है, ये तो समय थोड़ा सा गड़बड़ है। बाकी आप अगर देखोगे तो अगर आपको जैसे कोई छः आठ बारह के ग्रह की प्रत्यंतर आएगी, उसमें ये केतु कहीं ना कहीं उन दो चार महीनों में या छह महीनों में रिजल्ट दे जाएगा। ये डिग्री से, फिर डिग्री से रिजल्ट देता है तो आपका ये जो भाव है इसकी भी डिग्री होती है। जैसे यहाँ पे लग्न जो है वो दो पॉइंट चौंतीस डिग्री लिखा है, तो इसी प्रकार ये जो भाव है वृश्चिक राशि है, ये सप्तम भाव है, इसकी भी डिग्री होगी। वो आपको अपने जो भी सॉफ्टवेयर है उस सॉफ्टवेयर के अंदर जो उसका प्रिंट आउट निकलता है उसमें आपको मिल जाएगा। तो आपका उस भाव की डिग्री से कोऑर्डिनेट करेगा कि उस भाव की डिग्री से कोऑर्डिनेट करेगा तभी आपको वो परिणाम मिल जाएगा। जैसे आपने कभी भृगु बिंदु देखा है, भृगु बिंदु होता है, ये काल्पनिक बिंदु होता है, उस डिग्री पे जो शुभ ग्रह गोचर करता है तो शुभ परिणाम, अशुभ ग्रह गोचर करता है तो अशुभ परिणाम। तो उसी प्रकार क्या है कि आपको यहाँ पे देखना पड़ता है। तो यहाँ पे आपने देखा कि भाई मेरी जन्म कुंडली के अकॉर्डिंग मुझे तो शुभ परिणाम मिल रहे हैं। जैसे कि जन्म कुंडली में केतु अच्छा बैठा है, शुभ भावों में बैठा है, या फिर तीन छः और ग्यारह भावों में बैठा है, और आपका यहाँ पे शुभ ग्रहों से दृष्ट है। जैसे केतु के ऊपर शुभ ग्रह गुरु की दृष्टि आ जाए, शुक्र की दृष्टि आ जाए, बुध की आ जाए, चंद्रमा की आ जाए, या जन्म कुंडली का कोई शुभ ग्रह, जैसे इस जन्म कुंडली के अंदर अगर आप देखते हो तो सूर्य भी शुभ है, जन्म कुंडली में शुक्र है वो लग्नेश है, वो शुभ होता है, जन्म कुंडली में शनि भी शुभ है तो इसकी दृष्टि आ जाए। तो इस प्रकार आपने जब इतना सारा कैलकुलेशन कर लिया होता है, कैलकुलेशन के बिना आप फलादेश पे नहीं आ सकते, क्योंकि लोग फिर आपको मूर्ख बना देंगे। वृषभ राशि वालों आपका तो भाग्य उदय हो गया, तो आप उस उस तबके को लेके बैठे रहो, इसका कोई मतलब नहीं है। तो आपने ये देख लिया। अब क्या शुभ परिणाम होंगे, सबसे पहले शुभ परिणाम देखते हैं। तो सातवां घर जो है वो किन किन चीजों का है, व्यवसाय का है। तो मान लीजिए आपका कोई व्यवसाय है, अब शुभ परिणामों की बात कर रहा हूं मैं, तो मान लीजिए कोई व्यवसाय है जो कई सम, लंबे समय से अच्छा नहीं चल रहा है और आप सोच रहे हो कि यार इसको बंद करेंगे, नया करेंगे। अजीब सा क्या होता है कि जैसे ही गोचर किया, कोऑर्डिनेशन हुआ, अच्छे ग्रह की दशा थी, अचानक क्या हुआ कि कोई आपको नया इसमें स्कोप मिल गया, कोई ऑप्शन आ गया, कोई किसी ने फाइनेंस कर दिया, या किसी ने कोई आपको थोड़ी सी इसके अंदर जानकारी दे दी कि भाई तुम ये मशीन के साथ ये मशीन ले आओ, ये काम हो जाएगा। अचानक उसका व्यवसाय जो है वो दिन दुगनी रात चौगुनी स्पीड से दौड़ गया, अचानक हो गया। क्यों? क्योंकि केतु सातवें घर में आया है, व्यवसाय के घर में लाभ दे दिया। इसके बाद अगर हम नौकरी के क्षेत्र में बात करें, नौकरी अगर छठा होता है, छठे का धन है, तो अचानक क्या होगा कि हमें अपनी नौकरी में पदोन्नति हो जाएगी, उसमें लाभ मिल जाएगा। नौकरी में साथ में कर, काम करने वाली कोई किसी महिला से मित्रता हो जाए, उसके बाद हमारे शादी के योग बन जाए। अचानक शादियां हो ही नहीं रही थी, समय लंबा निकल गया, हमें लग रहा है कि भाई शादी नहीं होगी इस बार तो, या मतलब ये भी साल निकलने वाला है और हमारी उम्र में ऐसे ही निकल जाएंगे। अचानक क्या होगा कि कोई रिश्ता आ जाएगा कहीं से भी किसी भी तरह से, और एन के एन प्रकार आपका ये लाभ हो जाएगा। यानी कि जिस चीज़ पे हम आस छोड़ देते हैं वो चीज़ करा देता है केतु। इसीलिए केतु को अजीब ग्रह कहा गया। अचानक इसका मतलब राहु, राहु क्या करेगा, अचानक लाभ, अचानक हानि, लेकिन वो हमारे दिमाग में होगी। जैसे हमने जुआ खेला, सट्टा खेला, जुए सट्टे में क्या होता है, हमें पता है कि लाभ भी हो सकता है, हानि भी होती है। लाभ के चांस कम होते हैं और हानि के चांस ज्यादा होते हैं, तो हमारे को लेकिन ये पता होता है कि हो सकता है। आठवें घर वाला क्या है, यानी केतु वाला क्या है, केतु वाला चांस है कि भाई इसमें तो पता ही नहीं क्या है, हानि भी होए या नहीं भी होए, लाभ भी होए नहीं भी होए, पता ही नहीं कुछ क्या हो जाए, तो उस केस में भी अचानक प्रॉफिट ले आता है। इसके बाद अगर हम देखते हैं कि हमारे को संतान से संबंधित, भाई संतान भी नहीं हो रही, तो वहां पे भी केतु लाभ होता है। और केतु संतान के अंदर पुरुष कारक यानी कि पुत्र कारक ग्रह हैं, ये बहुत गजब का लाभ है। और जिसके गुरु के साथ केतु बैठ जाता है और कहीं ना कहीं पांचवें सातवें या नौवें घरों में हो तो उनको भी उससे संबंधित संतान के योग बहुत अच्छे बन जाते हैं, तो ये भी एक लाभदायक स्थिति बनती है। दूसरा, अगर हम देखते हैं एजुकेशन के क्षेत्र में, एजुकेशन के क्षेत्र में देखते हैं तो हमारे को यहाँ पे सातवां भाव जो है वो अकाउंट्स का भी है, मैनेजमेंट के सब्जेक्टों का है, और साथ में जो एमबीए करते हैं, ये जो कंपनी के अंदर जो उसकी क्लरिकल वर्क में या फिर मैनेजमेंट के विभाग में काम करते हैं उनके लिए, तो केतु का यहाँ पे आना, आपको अचानक कोई कोर्स में एंट्री मिल जाए या कोई आपकी आपको कोई ऐसा कोई मित्र या कोई गार्जियन या कोई समझाने वाला सजेस्ट कर दे कि भाई तुम ये सब्जेक्ट में पढ़ाई कर लो या ये नया कोर्स है इसमें करो, जिसके बाद तुम्हारे को विदेश यात्रा मिल सकती है। तो ये जो अजीब चीज़ें हो रही है जिसका हमें आइडिया भी नहीं है, वो केतु दे देता है एजुकेशन के क्षेत्र में। केतु यहाँ पे नुकसान क्या कर सकता है, नुकसान, अब जब नुकसान की बात आती है तो केतु क्या है, एक अपंग ग्रह है। अपंग का मतलब कि इसका जो है वो सर नहीं है और ये सेपरेटिव प्लेनेट है, अलगाववादी, तो इसके अंदर पीड़ाएं जरूर होगी, ये उन वेदनाओं को दिखाएगा। जैसे किसी को दहेज मिला, अब दहेज में क्या होता है कि लाभ तो हुआ, जैसे कि दहेज में गाड़ी मिल गई, लाभ तो हुआ, लेकिन जहाँ पे भी मित्रों के साथ जाएगा या कहीं पे भी जाएगा तो लोग यही कहेंगे कि भाई दहेज में मिली है गाड़ी, तो थोड़ा सा एक अपमान हो जाता है। इस तरह के जो चीजें हैं वो केतु दिखाता है। अब नुकसान की चीजों में देखा जाए तो सेपरेटिव ग्रह है, विवाह के अंदर आता है तो क्या करेगा, अचानक सब कुछ बढ़िया चल रहा था, कोई दिक्कत नहीं थी, दस पंद्रह साल भी हो गए हैं, अचानक क्या होगा कि चाहे वो आर्थिक तौर पे हो या फिर कोई घरेलू कारणों से हो, केतु ससुराल पक्ष के लोगों को भी दिखा देता है, और जिसमें साले, सालों से संबंधित लड़ाइयाँ, सालियों से संबंधित कहीं ना कहीं मतभेद होना, तो उनके कारण कोई ऐसा कार्य हो जाएगा जिसमें कि उसका वैवाहिक जीवन खराब होने के कगार पे आ जाएगा, तलाक होने तक के नौबत आ जाएंगे। और अगर नया नया विवाह हुआ है और उसको केतु की दशा चल गई और केतु का गोचर हो गया तो भाई साहब का भगवान मालिक होता है। इस समय पे वो क्या करे, गणपति भगवान की, गणपति भगवान के जो गणे अथर्वशीष का जो जाप है उसका करने में लाभ होता है। गणेश जी के मंदिर जाने में, गणेश चालीसा पढ़ने में, केतु के कवच स्त्रोत, बीज मंत्र का जाप करने से भी लाभ अधिक से अधिक होता है। और केतु से संबंधित जितने होते हैं, जैसे दो रंग के जो कुत्ते हैं, उन लोगों को खाना खिलाने में भी बहुत अधिक लाभ होता है। अब विवाह के उपरांत हम अगर बात कर रहे हैं व्यवसाय में, व्यवसाय बड़ा अच्छा चल रहा है, सब कुछ सही चल रहा है, अचानक क्या होगा कि जिस प्रोडक्ट पे हम काम कर रहे हैं, जो प्रोडक्ट हमारे हाथ में है, अचानक क्या होगा कि वो प्रोडक्ट बैन हो जाए या वो प्रोडक्ट जो है वो हमारे मतलब वो मार्केट में फेल हो जाए। जैसे अभी अभी का समय है, जैसे कोरोना काल है, तो भारत ने कई कंपनियों को बैन कर दिया, जिसमें कई चीनी कंपनियां थी। कुछ लोग जो हैं वो टिकटॉक से पैसा कमा रहे थे, तो उनका वो व्यापार था, अचानक व्यापार जीरो, अजीब हो गया, सोचा भी नहीं था कि क्या होगा, अचानक व्यापार जीरो। उन कंपनियों में काम करने वाले बड़े बड़े इंजीनियर थे, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर डिजाइनर भी थे, बड़े बड़े लोग थे जो इंडिया में रह के उनके ऊपर एड लगाना और एडसेंस से संबंधित बहुत सारा काम करते थे, वो सारा जीरो हो गया, वो कंपनियां जीरो हो गई। किस कारण? कि ऐसा अजीब सा हो गया। तो ये जो चीजें दिखाता है व्यापार में अजीब सा कोई ट्रेंड आता है, उसके बाद काम जो है बिल्कुल बंद हो जाता है, यानी कि हम एक दिन में ही या कुछ ही महीनों में खत्म, इस तरह का जो कारोबार है वो यहाँ पे दिखा देता है केतु। दूसरा क्या है कि अचानक शारीरिक हानि, यानी कि सातवां घर क्या है, मारक भाव है, हमारे शरीर को काटता है, मारक भाव है, तो यहाँ पे एक्सीडेंट के भी योग बना देता है। लेकिन एक्सीडेंट वाले योगों में बहुत सारे कैलकुलेशन होते हैं, यानी कि पहले हमारी जन्म कुंडली में हमें देखना पड़ता है कि हमारी लाइफ स्पान कितनी है, क्या है, कोई हानि तो नहीं होने वाली है, या फिर शुभ ग्रह की दशा चल रही है तो हमें इस तरह का योग नहीं होगा। अशुभ ग्रह की दशा है उसमें भी राहु केतु शनि हो और उसके अंदर जो है इस तरह का गोचर हो जाए और फिर जो डिग्रियों का कोऑर्डिनेशन है वो एकदम विद इन टू या थ्री डिग्री के लगभग हो, तब जाके इस तरह की घटना होती है। इसलिए इस तरह की घटनाओं से चिंतित ना होएं, ऐसा ही नहीं होता है अचानक ही वही हमने कह दिया हो जाएगा, इसलिए इसको बिना कैलकुलेशन के आप ना आजमाएं। तो इस तरह के अशुभ परिणाम आपको मिल सकते हैं, विवाह से संबंधित मिल सकते हैं, एजुकेशन से संबंधित मिल, मिल सकते हैं, और आपकी अगर विदेश यात्राएं हैं तो उनमें भी भटकाव आ सकता है कि आपको जो है आपने प्ला, प्लान बन रखा था कि भाई हमें तो ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा लगवाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है, ऑस्ट्रेलिया जाना है, अचानक क्या होगा कि वहाँ से कोई काम बन नहीं पाएगा, अचानक किसी मित्र ने कह दिया कि भाई तुम जो है लंदन आ जाओ, तो यहाँ पे क्या हुआ कि रास्ते में बदलाव आ गया, तो वो भी यहाँ पे केतु दिखा देता है, क्योंकि सातवां घर क्या है, यात्राओं में बदलाव, और नवे घर विदेश यात्रा का है, तो यहाँ पे ये पीड़ा भी यहाँ पे दिखा देता है। तो इस तरह से केतु के जो है वो शुभ और अशुभ परिणाम हमने बताए। यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है कि आप अगर आपकी जन्म कुंडली में वृषभ लगन की जन्म कुंडली है, वहां पे केतु आठवें सातवें घर में गोचर किया है, तो आप जो है वो कुछ नया काम करने से बचें, कोशिश करें कि जो है उसी पे फोकस करें, और कोई भी तरह का वाद विवाद, घूमने फिरने जाएं तो ज़्यादा एडवेंचर ना करें, और समझ से और अपनी समझ से सोच विचार करके ही कार्य करें, अवेयर रहें। ऐसे ही कोई ना कोई हवाबाजी में किसी मित्रों पे, यारों पे, दोस्तों पे, पार्टनरों पे आके कोई भी ऐसा गलत काम, गलत टेंडर, गलत जो है कोई भी तरह की एजेंसी, इस तरह की चीज़ों में न फंसे, नहीं तो आप जो हैं वो बहुत भारी नुकसान उठा सकते हो अगर आपको अशुभ ग्रह छः आठ बारह के ग्रहों की दशा चल रही है तो ये सोच समझ के करें तो आपके लिए फ़ायदा होगा। तो आज का ये जो वीडियो था ये वृषभ लगन के जातकों के लिए था। कैसा लगा आप जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।